हेलो दोस्तों, आपने एकदम बहुत ही सही जगह क्लिक किया है। आज हम सभी को मेरा राम राम। आज जो हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं बच्चा, वो हम पढ़ाने जा रहे हैं टाइम एंड डिस्टेंस, समय और दूरी, ठीक है। आज जो हम आपको बताएंगे वो बताएंगे बेटा समय और दूरी, ठीक है। तो यहां पर ध्यान से समझिएगा कि समय और दूरी क्या होती है। देखिए इसमें ना बहुत तीन चार टॉपिक है हमारे, ठीक है। इसमें कौन कौन से टॉपिक हैं? एक तो आपका, आपका टॉपिक है ट्रेन का टॉपिक, ठीक है, रेलगाड़ी से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। दूसरा है वोट एंड स्ट्रीम से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। तीसरा है आपका इसमें नॉर्मल मिक्स डिस्टेंस वाले कुछ क्वेश्चन, चाल बराबर दूरी बटा समय, यानी speed equal to distance upon time, उसके बेसिस पे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो आपको ये करना है, ठीक। यहां तक को डाउट समझ में आ गया होगा चीजें आपको। अब देखिए जरा, सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चा, सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्पीड इक्वल टू क्या होता है बेटा, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। यह हमारा बचपन से आपने ये फॉर्मूला देखा है, सीखा है, समझा है, जाना है, ठीक है। स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, चाल बराबर दूरी बटा समय, ये आपने बचपन से देखा है। तो अब यहां पर सबसे पहले ये फॉर्मूला मेरे ख्याल से बाय हार्ट हो रखा है सबको, अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा, सबने एकदम बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ रखा है। तो देखिए यहां पर मैं कुछ कॉन्सेप्ट बता रहा हूं आपको, ध्यान से समझिएगा। देखो जो गांव के बच्चे हैं, जो यूपी बिहार इनके बच्चे हैं, उनके लिए बहुत ही यूजफुल video है। हम एकदम बोल रहे हैं कि एकदम क्लियर तरीके से बताएंगे, समझे ना, बुझा गया ना, तो ठीक है, देखते हैं। देखिए तो if the distance is constant, यदि दूरी जो है अगर कब कांस्टेंट रहेगी, एक समान रहेगी, तो उसके टाइम में, मतलब टाइम और स्पीड, टाइम समय और चाल में क्या रिलेशनशिप, क्या संबंध बनेगा, वो हम देखते हैं, ठीक है, रेशियो के टर्म्स में, अनुपात के टर्म्स में। यदि बेटा टाइम देखो, अगर हमारा टाइम बढ़ता है, अगर टाइम बढ़ता है तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। यहां समझिएगा बात को। देखो बेटा, अगर कोई ट्रेन चल रही है, ठीक है, अगर कोई ट्रेन चल रही है और ट्रेन जब चल रही है तो अगर मान लो उसकी स्पीड बढ़ा दी मैंने, तो ऑब्वियस सी बात है वो जल्दी पहुंच जाएगी, सिंपल सा लॉजिक है, है ना। मान लो किसी को दिल्ली से आगरा जाना है, तो दिल्ली से जब आगरा जाना है तो दिल्ली से आगरा जाने के लिए उसकी टाइमिंग जो है मान लो दो घंटे लेती है, चार घंटे लेती है मान लो, तो अगर मैंने उसकी स्पीड बढ़ा दी तो वो एक घंटे में पहुंच जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। और अगर स्पीड कम कर दी तो ज्यादा टाइम लेगा, ठीक है। तो देखो टाइम बढ़ाएंगे तो स्पीड कम हो जाएगी और स्पीड बढ़ाएंगे तो टाइम कम हो जाएगा, सिंपल सा लॉजिक समझ में आ गया। ये देखो मैंने बना रखा है, टाइम बढ़ेगा स्पीड कम हो जाएगी। तो रेशो में यहाँ पे क्या देखते हैं, यदि अगर स्पीड का रेशो ए रेशो बी है, ए अनुपात बी है, तो समय का रेशो क्या होगा, बी अनुपात ए होगा। लाइकन के बजाय लो, ठीक। चलिए देखिए नेक्स्ट, समझ में आ गया यहां तक, इतना स्क्रीनशॉट लें, ठीक है। अब देखिए, अब ये फॉर्मूला मैंने आपको दिया चाल बराबर दूरी बटा समय। देखो ये मैं बोर्ड पे इसलिए पहले लिख देता हूं क्योंकि जो है video की लेंथ कम हो और आप कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट ले सकें, क्योंकि मुझे पता है कि स्टूडेंट, एक विद्यार्थी का समय कितना इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इस चीज को आप समझेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, यदि टाइम इज कांस्टेंट, अगर समय स्थिर रहे, क्या रहे बेटा, समय अगर कांस्टेंट रहता है तो क्या होता है, तो उस समय उस स्थिति में क्या होता है, उस स्थिति में आ, हम सिर्फ जो स्पीड होती है वो डिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाती है, मतलब समानुपात हो जाती है, जो चाल है वो दूरी के समानुपात हो जाती है, ठीक है।
तो अगर मेरी आपको लग रहा होगा कि मेरी video की स्पीड ज़्यादा है तो आप उसमें वन पॉइंट उसमें जाएंगे, वन पॉइंट इसमें स्पीड कम करके देख लेंगे, ठीक है। तो डिस्टेंस का रेशो अगर मैंने ए रेशो बी लिया तो स्पीड का भी रेशो क्या होगा, ए रेशो बी होगा। यहां तक समझ में आ गया बच्चा सभी को? इसमें कोई डाउट है, कोई दिक्कत है तो बताएं। चलिए देखिए अब क्या होता है नेक्स्ट। यदि ये मैंने ट्रेन के कुछ कॉन्सेप्ट, मैं आपको पहले ट्रेन के क्वेश्चन कराने से पहले मैं आपको उसका बेसिक डेवलप करना चाहता हूं। बच्चा देखो, जब भी कभी कोई बिल्डिंग बनती है तो बिल्डिंग बनने से पहले मैंने आपको एग्जांपल दिया बार बार, उसकी बेस मजबूत होनी चाहिए, नींव मजबूत होनी चाहिए। अगर नींव मजबूत नहीं होगी तो वैसी बात है बिल्डिंग क्या हो जाएगी, गिर जाएगी। तो आप इस चीज़ को समझिए। देखिए क्या कह रहा है, यदि train crosses any pole, man, tree, signal, signalling pole etcetera, then क्या होगा, length of the train, its length of the train. देखो क्या है, speed equal to distance upon time होता है, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा। किसकी लेंथ, ट्रेन की लेंथ। अब हिंदी में समझिए, अगर कोई भी, अगर कोई भी रेलगाड़ी एक पेड़ को पार करती है, एक आदमी को पार करती है, खंबे को पार करती है, सिग्नलिंग पोल को पार करती है, कोई भी ऐसी चीज जो कि नॉर्मल एक मतलब सिंपल इतना बड़ा हो या मोटा हो, कुछ भी हो, उसको अगर पार करती है, या फिर आपने देखा होगा जो ट्रेन जब चलती है तो उसके आगे वो लिखा रहता है कितने, कितने इतने किलोमीटर, इतने किलोमीटर, तो अगर उसको पार करती है, ठीक है, तो वो तो उस समय जो हम डिस्टेंस लेंगे वो क्या लेंगे बेटा, वो हम लेंगे ट्रेन की डिस्टेंस। कौन सी डिस्टेंस लेंगे हम, ट्रेन की डिस्टेंस लेंगे। यहां तक क्लियर होगी चीजें, समझ में आ गई होगी बातें, ठीक है। तो वहां पर क्या लेंगे हम, ट्रेन की डिस्टेंस को लेंगे, ठीक है। इतना इसमें कोई डाउट है तो बताइए। चलिए, तो यहां पर जो स्पीड इक्वल टू एल मैंने लिखा है, length of the train, train की लंबाई अपॉन टाइम मतलब समय, ठीक। यहां तक कोई डाउट समझ में आ गया होगा। देखो जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं कि भाई ये हमारी क्या है, ये हमारा एक ट्रेन है, है ना, और ये पोल है। जब देखो ऐसे क्रॉस कर रही है तो देखो यहां से ये स्टार्ट किया इसने, देखो अपनी लेंथ को ही पार किया। अब यहां पर क्या है बच्चा, देखो पोल की लंबाई तो ट्रेन की लंबाई के कंपैरिजन में बहुत ही कम होगी, तो उसको हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। अगर उसको ऐड भी करोगे एक मीटर दो मीटर कितना होगा, बहुत ही कम होगा, ठीक है। चलिए, तो ये चीज समझ में आ गई। नेक्स्ट क्या है बेटा, if any train crosses any platform, tunnel, bridge और कुछ भी, कोई भी लॉन्ग चीज तो पार करती है, तो उसका उस जो हम लेंथ मतलब डिस्टेंस लेंगे क्वेश्चंस के अंदर, वो क्या लेंगे, length of the train plus length of the platform, length of the tunnel, length of the bridge, ठीक है, उन सबको लेंथ को ऐड कर देंगे। हिंदी में समझिए, अगर कोई भी रेलगाड़ी किसी भी पुल को पार करे, किसी भी प्लेटफॉर्म को पार करे, किसी भी ब्रिज को पार, टनल को, सुरंग को पार करे, तो हमेशा हम डिस्टेंस जो लेंगे रेलगाड़ी की लंबाई लेंगे प्लस उस, अगर मान लो प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो उसकी लंबाई जोड़ देंगे, अगर मान लो पुल को पार कर रही है तो उसकी लंबाई जोड़ देंगे, अगर मान लो उसको पार कर रही है, क्या कहते हैं, टनल को, सुरंग को पार कर रही है तो उसकी लंबाई जोड़ देंगे, ठीक है। तो डिस्टेंस जो जो होगी वो क्या होगा बेटा, तो दूरी की क्या होगा, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई या सुरंग की लंबाई या पुल की लंबाई को ऐड कर देंगे उस क्वेश्चन में, तो ये हमारा डिस्टेंस आ जाएगा। यहां तक समझ में आ गए बच्चों। ये एग्जाम्पल आप ऐसे ले सकते हैं, देखिए मान लो ये प्लेटफॉर्म है, ये रेलगाड़ी है, ठीक है, ये दोनों आ रही है आपस में, देखो जरा ध्यान से, अब देखो यहां पर इसने ये इतनी दूरी है तो इसने इसको क्रॉस करा, तो ऐसे करके देखो ये डिस्टेंस टोटल ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अभी मैं थोड़ा सा और आगे आपको ट्रेन के कॉन्सेप्ट बताता हूं, उसके बाद जो है हम नेक्स्ट video में चलेंगे, ठीक है। इतना स्क्रीनशॉट लें आप। देखो बच्चों, अब हम थोड़ा इसका नेक्स्ट चीज थोड़ा कंसेप्ट समझेंगे, ध्यान समझिएगा क्या है। देखो जब कभी भी हमारी, जब कभी भी हमारी बेटा दो ट्रेन है ना, अब मैं आपको डिस्टेंस की थोड़ी सी बात बताता हूं। When the two train in the same direction और in opposite direction crosses each other then the length, मतलब क्वेश्चन में क्या होगा बेटा, जब दो ट्रेन आपस में, देखो जैसे एक ट्रेन ये आ रही है, है ना, एक ट्रेन ऐसे आ रही है, या तो ऐसे क्रॉस करे या ऐसे चले, तब उस स्थिति में जो दूरी है क्वेश्चन के अंदर जो डिस्टेंस है वो हम कौन सी लेंगे वो हम समझेंगे। कह रहा है कि व्हेन जब दो, दो ट्रेन है सेम डायरेक्शन में चल रही है या अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है, तो जो डिस्टेंस होगी, हम जो दूरी लेंगे क्वेश्चन में, वो distance length of first train plus length of second train को लिया जाएगा, D equal to L one plus L two. मैंने बेटा पहले इसलिए लिख दिया है कि अगर मैं इसको आपको पढ़ाते हुए लिखूंगा तो there is lots of time consuming, बहुत ज़्यादा बेटा टाइम कंज्यूम होगा, समझ रहे हैं ना। तो इतना टाइम कम लगता ना कि पूछ मत। तो यही से हम कह ले कि video के लेंथ जो है वो बहुत ही क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, जैसे कि आप जो है बहुत ही कम समय में एक बहुत ही अच्छा आउटपुट ले सकें, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो यदि दो रेलगाड़ी एक ही दिशा में और विपरीत दिशा में जाती हैं तो उनकी लंबाई का योग क्या होगा, दूरी क्या होगी, पहली रेलगाड़ी की लंबाई प्लस दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता है, when a train crosses a man sitting on another train, जब एक रेलगाड़ी, ध्यान समझिएगा, एक बंदा इस ट्रेन में बैठा है और दूसरी रेलगाड़ी उसको पार कर रही है, या फिर ये ट्रेन जो है ये क्या है हमारी, ये ट्रेन जो है हमारी, ये ट्रेन जो है हमारी या तो मूविंग है, ठीक है, ये ट्रेन जो है हमारी या तो मूविंग है या फिर ये ट्रेन जो है हमारी क्या है, स्थिर है, ठीक है, या तो ट्रेन जो है हमारी क्या है, स्थिर है या फिर मूविंग है। ऐसी स्थिति में क्या होगा, एक मिनट बेटा, ठीक, तो देखो या तो ट्रेन जो है हमारी मूविंग है, ठीक है, ये वाली ट्रेन या तो मूविंग है या फिर रुकी हुई है और ये ट्रेन चलती जा रही है आपकी, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि भैया इसकी जो वो है क्या कहते हैं लेंथ, वो हम क्या कर देंगे, ऐड कर, मतलब जो ये वाली जो ट्रेन होगी, दूसरी वाली जो ट्रेन होगी वो इसी की लंबाई को लेंगे हम, इस ट्रेन की लेंथ को लेंगे, इसको नहीं लेंगे, क्योंकि हमने तो उस बंदे, जो बंदा है वो इस ट्रेन को देख रहा है ना, ठीक है, तो इससे इसकी लेंथ से कोई मतलब ही नहीं है। समझ में आ गई बात आपको, क्लियर हो गई होगी चीजें, ठीक है। चलिए, तो यहां पर क्या है, when a train crosses a man sitting on another train, ठीक है, either stationary और moving, then it covers the distance of its own length. समझ में आ गई बात। जब एक रेलगाड़ी एक आदमी को पार करती है जो आदमी दूसरी ट्रेन में बैठा हुआ है, और वो ट्रेन जो है या तो वो स्थिर है मतलब रुकी हुई है, या मूविंग है या चल रही है, तो उस समय जो ट्रेन ऐसे जा रही है, वो क्या करेंगे हम, उसी की लंबाई को लिया जाएगा क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बेटा रिलेटिव कॉन्सेप्ट। देखो रिलेटिव स्पीड, जिसको हम रिलेटिव स्पीड कहते हैं, इसमें क्या होता है कि एक ट्रेन मान लो, कभी आपने देखा होगा ऐसी स्थिति बनी होगी कि भाई दो ट्रेन ऐसे चल रही है, फिर या कभी ऐसा देखा होगा दो ट्रेन आ, मतलब एक इधर से आ रही है एक इधर से आ रही है। कभी आपने ऐसा महसूस किया होगा, अगर आप कभी गाँव जाते होंगे अपने, तो क्या होगा कि एक ट्रेन ये चल रही है, दूसरी ट्रेन चल रही है, और एक खिड़की में ऑब्वियस बात है जब कोई ट्रेन में बैठता है, है ना, हमेशा वो खिड़की के बाहर ही झाँकता है। भाई ट्रेन में क्या करेगा, या तो किसी आपस में बात करेगा या बाहर झाँकेगा, और मोस्ट प्रोबेबली बाहर ही नज़ारे देखने को मिलते हैं, बाहर ही देखते हैं कि क्या जा रहा है, वो पेड़ जा रहा है, झरना जा रहा है, ये सब चीज़ें, है ना। तो क्या होगा, ये बंदा जो है इसको देख रहा है, मतलब ये देखो इस वाली ट्रेन में अगर ये इसको देख रहा है और ये वाला बंदा इसको देख रहा है, तो दो, अगर दोनों की स्पीड सेम है, दोनों की स्पीड सेम है तो ऐसा लगेगा दोनों स्टेशनरी है, मतलब स्थिर है, वो बगैर ट्रेन चल रही होगी, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में रिलेटिव स्पीड क्या होगी दोनों की, क्या लेते हैं हम, एक स्पीड लेते हैं उसे बोलते हैं रिलेटिव स्पीड, मतलब टोटल स्पीड एक लेते हैं, टोटल चाल लेते हैं, उसे हम कहते हैं रिलेटिव स्पीड, कुल चाल, ठीक है। तो वो क्या होगा, जब दो ट्रेन एक ही डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही होगी तो दोनों की स्पीड क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। और जब दो ट्रेन क्या कर रही होगी बेटा, अपोजिट डायरेक्शन में चल रही होगी, दोनों की स्पीड क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, ठीक है। ये देखो लिखा है, जब दो रेलगाड़ी एक ही दिशा में चल रही हो तो उनकी चाल क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। जब दो रेलगाड़ी विपरीत दिशा में चल रही है तो उनकी चाल क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगी। ये जो है बेटा आपका न्यूमेरिकल में काम आएगा, तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है इसे स्क्रीनशॉट लें, और अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई समस्या होती है, कोई डाउट होता है, तो आप जरूर से जरूर video के नीचे कमेंट करें कि हाँ भाई ये प्रॉब्लम है, मैं उस पर नई video या फिर नया मतलब आगे जो है क्वेश्चन बना दूंगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप लोग video के नीचे जरूर कमेंट करें, ठीक है बेटा। सभी को मेरा राम राम, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, ठीक है।